जैकलीन फनांडेस की टॉपलेस तस्वीरे हुई इंटरनेट पर वाइरल देखकर फैन्स हुए क्रेजी जैकलीन अपने कई तस्वीरे सोशल मीडिया पर पोस्ट की हैं और फैन्स को इस बात की जानकारी दी है कि इंस्टाग्राम पर उनके 46 मिलियन फॉलोवर्स हो गए है ज ऑलिवुड सिंगर निहा ककर और रोहन प्रीत आज शादी के बंधन में बंद गए इंटरनेट पर इनके शादी से जुड़े कई वीडियोज आज वाइरल हुए है करीना कपूर खान ने एक इंटर्वियो में खुलासा किया कि जब सैफ अली खान को उनकी दूसरी प्रेगनेंसी का पता चला तो नोंने खुशी जताई और नॉर्मल रियाक्शन दिया करीना ने ये भी कहा कि वो इसे साथ में सेलिबरेट करना चाते थे लेकिन महामारी की वज़े से सेलिबरेट नहीं कर पाए करीना कपूर को सैफ लिखान के साथ डेटिंग के दिनों की आई याद शेर की 12 साल पुरानी एक खुबसूरत फोटो इंस्टाग्राइम पर करीना ने फोटो शेर करते हुए एक आप्शन में लिखा मायलव और मैं एथन्स में 2008 भारतिय क्रिकेट टीम के दिगज क्रिकेटर कपिल देव की हेल्थ में सुधार हो रहा है उन्हें 22 ओक्टबर देरात को सास लेने में तकलीफ हो रही थी और उसके बाद उन्हें दिल का दोरा पड़ा अच्छे स्वास्त के लिए शारुक खान, लिचा चडड़ा और अन्वीर सिंग समेथ कई सिलेप्स प्रातना कर रहे है कंगना रनाउट ने फिर एक बार महाराश्ट्र के मुख्य मंत्री उद्धर ठाकरे सरकार पर साधा निशाना पत्रकारों के सपोर्ट में उत्री कंगना दरसल रिपोर्ट्स के मताबिक पुलिस ने मुंबई पुलिस के कथित तौर पर बदनाम करने के चलते रिपब्लिक टीवी के कुछ पत्रकारों के खिलाफ एफायर दर्च की है इस पर एक मशूर जर्नलिस के ट्वीट पर रियाक्शन देते हुए कंगना ने लिखा कहा राजा भोज, कहा गंगु तेली महाराश्ट्र के पपूपरों के स्वण इर्मित महान नेता से क्या तुलना करना जो अपने पिता के सिधानतों के सत्ता के लिए बेच दे वो किसी के अधिकारों और उनकी भावनाओं को क्या समझेगा धितकारे ऐसी सरकार पर जो पत्रकारों प्यत्याचार करे फिल्मेकर महेश भट पर अभिनेत्री लवीना लोद ने सोशल मीडिया पर वीडियो पोस्ट कर कई गंभीर आरोप लगाए है लवीना ने कहा कि महेश भट और उनके परिवार के सदस्य दौरा उन्हें परिशान किया गया इन आरोपों के बाद महेश भट के प्रोडक्शन हाउस की ओर से एक बयान जारी किया गया है विशेश फिल्म के वकील ने महेश भट की ओर से कहा है कि लवीना लोद के इन आरोपों से उनकी छवी को खराब करने की कोशिश की गई है उन्होंने लवीना के आरोपों को इंकार किया है और काय कि ये सब जूट है साथी कानोनी कारेवाई करने की बात कही है हाल ही में शारुक खान की बेटी सोहना खान ने अपने भाई आरियन खान और बहन आलिया छिपबा के साथ एक बेहत प्यारी तस्वीर को शेर किया है लेकिन उस तस्वीर को सोहना ने उपस बता डाला आपको बता दे कि किंखान की लाडली सोहाना के सोशल मीडिया पर अच्छी फैन फॉलोइंग है वो जो भी तस्वीर शेर करती है वो कुछी देर में वाइरल हो जाती है काजल अगरवाल ने यूफ लॉन किया अपनी एंगेजमेंट रिंक वाइरल हो गया वीडियो काजल ने वीडियो को अपनी इंस्टा स्टोरी पर शेर किया है काजल ने अपनी पोस्ट में बताया था कि वो इसी महीने के 30 तारिक को गौतम किचूल से शादी के बंधन में बंधेगी अक्षे कुमार अपनी आने वाले फिल्म लक्ष्मी बॉम में लाल साडी और चोडी पहने दिखाई देने वाले है साडी पहनने के एक्सपिरेंस को लेकर मनीश पॉल से बातचीत के दौरान अक्षे ने साडी को दुनिया का सबसे खूबसूरत पोशाग बताया साथ ही उन्होंने महिलाओं की तारीफ की जो साडी को बड़िया तरीके से पहनते है उन्होंने कहा कि खूबसूरत फीलिंग और प्रोसेस को महसूस करने के लिए सभी को एक बार जिन्दगी में साडी जरूर पहनना चाहिए अर्ण जरूरत फीलिंगे उन्होंने का सबस्टाइब बताइब बताया